गुरीवनिंग फ्रेंड्स मैं आज फेस्बुक लाइब में आया हूँ एक इंपॉर्टन मेसेज अपने लोगों को देने के लिए और जो दिल के अंदर का बात है वो बोलने के लिए मैंने कल विडियोज देखा जहां मैं बांगलादेश में हमारे कैसे इंडिजिनिस माइनॉरिटीज के ओपर अटाक्स हुआ बेरहमी से मारा गया घर जलाया गया और ये पहली बार नहीं हुआ है जब से शेक हसीना का सरकार गिरा है तब से पूरे बांगलादेश में माइनॉरिटीज के ओपर हिंदू बंगाली हो खासीज, गारोज, जैंतियाज, त्रिपुरीज, चाकमाज, मॉग्स हम सब के ओपर अटाक्स हो रहा है ये अनेकसेप्टिबल है और मैंने देखा है कि हम लोग चुप बैठे हैं मैं कभी भी हमेशा मैं कहता हूँ कि एक देश का अस्तित्व तब बनता है जब वो अपने माइनॉरिटीज को पूटेक करें इंडिया में त्रिपुरा में मैंने हमेशा अपने माइनॉरिटीज के लिए बात किया है मुसल्मान हो मैंने हमेशा उनके लिए पूजिशन रखा है और मैं नहीं चाहता हूँ कि इंडिया भी बंग्रादेश जैसा बने लेकिन जब हमारे इंडिजिनिस, बिंगॉली, क्रिस्टिन, बुदिस्ट के उपर ऐसा अत्याचार हो रहा है तब हमको भी सोचना पड़ेगा कि हम लोग अपने लोगों को जो बॉर्डर के उस पार है उसके बारे क्या करें मैं जानता हूँ कि जो हो रहा है वो प्लैनिंग से हो रहा है ये सिस्टेमेटिकली हो रहा है क्योंकि ये लोग चाहते हैं कि वो हमारा जमीन ले ले हमारा घर को जला कर उक्यूपाई करे और ये लोग मजब के नाम में हमारे जमीन, हमारे बीवी, हमारे बहन, हमारी माँ के उपर अत्याचार कर रहा है, हमारे यूद को मार रहा है, this is unacceptable. आज टिपरा मौथा ने, YTF ने, बांगलादेश हाई कमिशनर के सामने प्रोटेस्ट किया, लेकिन प्रोटेस्ट किया, बांगलादेश के हाई कमिशनर को भी मौलम होना चाहिए, कि अगर हमारे लोगों के उपर ऐसा अत्याच हुआ, तो उनको भी जवाब देना चाहिए, त दिरुपरा में enjoy करकर, अगर आप हमारे लोगों के उपर जो attacks हो रहा है, उसका जवाब ठीक से नहीं दे सकते हैं, तो आपका क्या काम है दिरुपरा में बैट कर रहने के लिए, जवाब आपको देना पड़ेगा, explanation आपको देना पड़ेगा, और मैं request करता हूँ, Government of India के सर लोग रुकिंगे नहीं जब तक इंडिया ये मैतर को यूनिज़े नहीं ले जाता है, the time has come for India to raise this issue and expose Bangladesh in front of the entire world, I appeal to the government of India that this matter should be raised, the rights of the minorities being attacked in Bangladesh should be raised in the highest level in the United Nation and let us embarrass Bangladesh, if they cannot protect, if they cannot protect the lives of the Hindus, the Christians, the Buddhists in Bangladesh world aid should be stopped to them Asian Development Bank should take them to task and India should also rethink about whether we need to give them the perks that they deserve or not बहुत हो गया और मैंने देखा है कि हमारे लोग बहुत लोग दड़ते हैं आवाज उठाने से आप लोग दड़ने से कुछ नहीं होगा हम इंडिया में उसका जवाब मुसलमान के घर को जलाकर नहीं करेंगे यहां में हम माइनॉर्टिस का सुरक्षा करेंगे लेकिन जब भी अत्याचार होगा उसका जवाब हम उनको बंगलादेश में इंडिया को भी सोचना चाहिए अगर बंगलादेश अपने माइनॉर्जी इसको प्रोटेक्ट नहीं करता है तो एक अलग देश बनाया जाए क्योंकि यह जो वो कर रहे हैं उन्होंने पहले भी किया नुआखाली में किया कापताई डाइम के समय किया कुमिला में किया और आज फिर से कर रहे हैं और हम लोग हमेशा चुप बैटे हैं इसके लिए लोग करते रहते हैं मत भूलिये हमारे तिप्रासा लोग महराजब बीप चंदर लाइबरी कुमिला में उसको जला दिया गया तीन हजार पुरानी किताब जो हमारा एतिहास था उसको जलाया गया क्या करना चाहते ये लोग क्या इनका मकसद है इनको भी समझना चाहिए और इंडिया शुड आच्छुली सीरिसली कंसिडर एक्स्पोजिंग बंगलादेश और प्रेजंट अड्मिनिस्ट्रेशन इन बंगलादेश दियुनाइट निश्ट्रेशन इस इस एक्लियर केस ओफ हुमन राइट्स वाइलेशन जब बंगलादेश को पूरे दुनिया के सामने हम एक्स्पोज करेंगे तभी ये ये सब चीज को रोकेंगे और हाँ ये बंगलादेश आज से पचास साल पहले बना है हमारी लोग वहां में हजार साल से रह रहे अगर कोई देश अपने नागरी का सुरक्षा नहीं करता है अगर कोई देश धरम के नाम में मजब के नाम में अपने नागरी को अटाक करता है तो वो देश तूट जाता है और ये देश तूटेगा अगर ये लोग ऐसा काम करेंगे बंगलादेश हम लोग खुद राली करेंगे और हम लोग भी in solidarity with our indigenous brothers and sisters the Hindus in Bangladesh the Christians in Bangladesh the Buddhists in Bangladesh we love you and we have our sentiments and we will do everything possible to put pressure in our central government to expose Bangladesh so that this atrocity stops and if the Bangladesh does not stop this atrocity पहले भी पाकिस्तान दो तुक्रे में तूटा है जादा समय नहीं लगेगा जब बंगलादेश भी दो तुक्रे में तूट जाएगा मैंने सुना है I have heard कुछ leaders बोल रहे हैं कि हम लोग नौर्टीस को capture करेंगे आप लोग अपना देश को नहीं बचा सकेंगे नौर्टीस और इंडिया को capture करने के लिए सपना देखना छोड़ दीजे हम लोग को हलका मत लीजे हर तिप्रासा हर हिंदुस्तानी हर बंगाली हर इंडियन अपने देश का सुरक्षा करना जानता है आप लोग अपने देश में अपना लोगों को समभालिये वरना हमको भी देखना पड़ेगा अगर आपको लगता है यह वर्निग है तो वर्निग ही सही लेकिन हमें भी हमें भी सोचना पड़ेगा आने बेवकूफ लोग हैं, जो minorities के साथ Bangladesh में हो रहा है, वो इंडिया में करना चाहते हैं यह हमारा culture नहीं है यहां में मुसल्मान, हिंदुस्तान का मुसल्मान भी हमारे संग खड़ा होगा और Bangladesh को condemn करेगा जो वो लोग कर रहे हैं This is my message to all my warriors 26 तारिक को एक रैली निकलेगा, मैं खुद रहूंगा We will protest and we will do everything in our pressure to expose the atrocities of Bangladesh on its minorities We will not leave our brothers and sisters across the border helpless This is my message to all Bela Aino Hamba